नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो जिन दोस्तों की, जिन साथियों की गले सूखने की और गला सूखना क्या, सूखने के बाद जीभ तालू से चिपक जाती हो, इस समस्या का निदान इस वीडियो में करूँगा। अगर आपकी ऐसी कोई समस्या है तो आप इस वीडियो पे ज़रूर आएँ, इस वीडियो को पूरा देखें। आप बहुत बड़े वक्ता हैं, स्पीच करते हैं, स्टेज पे जाते हैं आपका गला सूख जाता है। जहां आप सिंगर हैं, आपकी आवाज़ जो है वहां जाते ही ऐसे समझो जैसे किसी पिंजरे में किसी ने बंद कर दिया। आप बहुत कुछ कहना चाहते थे, बहुत बढ़िया सॉन्ग गाना चाहते थे, लेकिन आपके गले ने आपका साथ नहीं दिया, तो आप अपने आप को ऐसा है महसूस करते। इस वीडियो को मेरे बनाने का पर्पज़ ये इसीलिए है क्योंकि इस समस्या से मैं भी जूझता रहा हूँ। सिंगिंग में सात सुरें हैं और सात सुर सात पॉइंट, आप पेन कापी ले लें और उनको नोट कर लें। इसके साथ एक ऐसी दवाई है मेरे पास ये, जो आपको कहीं से भी मिल जाएगी, मैं, मैं ये आपको नोट करवा दूंगा। तो इसलिए दोस्तों आप ध्यान दें। सबसे पहला पॉइंट, हम सुबह उठना है तो उस समय क्या करना है, परमात्मा का नाम लेना ही लेना है, लेकिन गुनगुना पानी लेके उसके अंदर नमक डाल लें, उसके आपने क्या करने हैं, गरारे। अगले पॉइंट पे नंबर दो पे अब मैं आपको बताता हूँ हम क्या करते हैं। गरारे करने के बाद जैसे रियाज पे सुबह शाम हम रियाज कर रहे हैं, अब जब रियाज कर रहे हो तो उस समय आपने मुंह से रियाज करनी है, जैसे बोल रहे हैं मुंह से, लेकिन जो श्वास है ना हमारी, वो मुंह बंद होनी चाहिए, नाक से वापस आना चाहिए, कोशिश ज़्यादा ज़्यादा, क्योंकि श्वास हमारा जब गले से आएगा तो हमारे गले को, पूरे गले के अंदर जो है खुश्की पैदा करेगा, जिससे ड्राई होगा और हमारे जो गला जल्दी हमारा साथ देना बंद कर देगा। तो इसलिए पहला पॉइंट आपको बताया, अब दूसरा पॉइंट के अंदर ये आपने नोट किया। हम आगे चलते हैं और देसी नुक्ते इसके साथ आपको मैं बताता हूँ क्या करने हैं। आगे पॉइंट है अदरक। अदरक देखा आपने सभी ने, अदरक के साथ शहद मिलाएं और उसको अपने उंगली से उसका रस निकाल के शहद के साथ मिला के उसको थोड़ा सा गर्म कर लें और उसको जीभ से आप चाट सकते हैं। पूरे गले की आपकी वो एक्सरसाइज हो जाएगी एक प्रकार की, ऐसे लगाओ मरहम लगा दिया आपने। देसी नुक्ता है, घर में मिल जाती है अदरक हमारे जैसे रसोई के अंदर, और शहद भी घरों में मिल जाता है, नहीं तो ले आए। अब आगे आपसे बात मैं जो कर रहा हूँ, रियाज, हम बड़े जोश में होते हैं, रियाज करते जाओ।
रियाज की आधा घंटा, पौना घंटा, गला पूरा गर्म और हमारे पास पानी ठंडा पड़ा हुआ पी लिया, उससे भी आपके गले की ऐसी तैसी हो जाती है। इस बात को भी आप नोट रख लें। आप वीडियो को पूरा देखना, इसके बाद आपको दोबारा ये गले का सूखना, जीभ का तालू से चिपकना, ये ज़िंदगी में आपको नई समस्या आएगी और कोई समस्या आ सकती है, लेकिन ये समस्या नहीं आएगी। खान पान तो नेचुरल जो है अच्छा खान पान होना चाहिए। अगर आप अच्छे वक्ता हो, आप अच्छे सिंगर हो, तो आपको खान पान का ध्यान, क्योंकि एक स्पीच वक्ता जो सिंगर है उसके लिए सबसे उसके पास अनमोल क्या होता है, वोकल होती है, उसकी आवाज़ होती है, उसमें दम है तो ही वो अपने परफॉर्मेंस जो करके लोगों को, ऑडियंस को प्रभावित कर सकता है। तो इसलिए कुछ बातों का तो खुद भी हमें ध्यान रखना ही है, क्या हमारे के लिए अच्छा है क्या नहीं है। लेकिन जो पॉइंट मैं नोट करवा रहा हूँ ये नोट कर लिया आपने। एक चीज़ और, आप रियाज की रियाज की, गला आपका गर्म है, उसके बाद आपने अगर आप कर सकते हैं हल्दी, कच्ची हल्दी मिल जाए बेटर, नहीं तो घर में रसोई में हल्दी मिलेगी, और केसर और छोटी इलायची, ये आप गर्म दूध में पूरा उबाल लें। उसके बाद आपके पास गुनगुना जब दूध हो, रियाज करने से पहले तैयार रखें, गुनगुना दूध रियाज आधा पौना घंटा करने के बाद सुबह शाम पिएं, आपके गले में आवाज़ का दम पैदा होगा। आवाज़ के अंदर जो है, आवाज़ के अंदर जो मिठास, सॉफ्टपन, अच्छापन, कोयल जैसी आवाज़ हम चाहते हैं, मखमली आवाज़ हम चाहते हैं, तो उसके लिए ये नुक्ता, हल्दी थोड़ी सी और केसर डालें थोड़ा सा और एक छोटी इलायची डाल लें। इस दूध को रियाज के बाद पिएं, हंड्रेड परसेंट आपको इसका एक सौ एक परसेंट रिजल्ट मिलेगा। जो मैं आपको बता रहा हूँ ये अनुभव की बातें बता रहा हूँ, एक्सपीरियंस की बातें बता रहा हूँ। उसके बाद हम चलते हैं आगे। अगला पॉइंट एक योगा बता रहा हूँ। सुबह जब आपने गरारे किए तो उसके बाद सुबह आप वो भी कर सकते हो उसके साथ। जब योगा सुबह शरीर के लिए, वोकल के लिए जो योगा है वो जैसे तो वैसे अब बहुत सारे योगा वो बताते हैं, हमें अपनी जीभ बाहर निकाल के आ, ये किया दो तीन बार, उस समय गला हमारा गर्म हो रहा है, तो हमें इस गले ये नाड़ियां हैं हमारी, इन्हीं में सारा कुछ छिपा हुआ है, इनकी थोड़ी सी मालिश दो तीन बार किया, उसके बाद आराम से ऐसे आपने अपने गले की मालिश कर लेनी। इससे भी आपके गले के अंदर आपकी रेंज जो है ऊपर नहीं जाती, आवाज़ जो फटती है वो भी बंद होनी शुरू हो जाती है। हम अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब ये पॉइंट भी अपना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब ये पॉइंट कौन सा है, इस पॉइंट को आप नोट करें कि तो सातवां पॉइंट आपका जो था वो आपका सबसे ज़रूरी पॉइंट है। एक दवाई मैंने आपको शुरू में दिखाई है कि ये दवाई जो है आपके काम आएगी, तो इस दवाई को नोट कर लें। और ये मैं दिखाई दे रही है, इसका नाम दिखाई दे रहा है? हाँ, तो अगर दिखाई दे रहा है इस नाम को नोट कर लें। ये आपको आयुर्वेदिक की जो है वहाँ पे उन दुकानों पे कहीं से आप पता करोगे शहर के अंदर ये दवाई आपको मिल जाएगी। और इसको आपने यूज कैसे करना है, इसको आपने यूज जो करना है, इसको खोल लें और इसकी दो तीन बूंद इसके अंदर भाप ही है, एक प्रकार की गैस ही है, और जीभ पे रख देनी और फिर आपने कम से कम एक दो मिनट आपने बोलना नहीं है, ये अपने आप ही गले के अंदर अपना काम कर देगी मरहम के रूप में, जैसे अभी मैं आपको करके दिखा रहा हूँ। हम अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब ये पॉइंट भी अपना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। अब ये पॉइंट कौन सा है, इस पॉइंट को आप नोट करें कि अगर आप स्टेज पे जाते हैं और स्टेज पे जाते आपको डर लगता है, आप नर्वस हो जाते हो, ये भी आपकी वोकल को, आपके गले को प्रभावित करता है। तो इसके लिए आपको एक काम की बात बता रहा हूँ, आप नोट कर लेना। आप कितने अच्छे सिंगर हो सकते हैं, कितने अच्छे वक्ता हो सकते हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट लोगों को आप सेटिस्फाइड नहीं कर सकते। और हम डरते इसी इस बात से कोई हमारी कमी ना निकाल दे। कमी तो आप कितना भी कर लेना, परमात्मा की कमी लोग निकाल देते हैं, हम तो इंसान हैं। आपने अपना हंड्रेड परसेंट देना है और आपकी पेशकारी, आपकी कलाकारी, अदाकारी जो एक नंबर की हो, उसमें कोई कमी निकालता तो आपको इस बात की चिंता नहीं करनी। आपने अपने कॉन्फिडेंस से काम करना है। कॉन्फिडेंस से जब आप स्टेज पे जाएंगे तो आपकी वोकल में दुगना रस होगा, दुगना प्रभाव होगा। ये सबसे ज़रूरी बात है। तो इसलिए दोस्तों, मैंने ये पांच सात जो पॉइंट आपको बताए हैं, इन पॉइंटों को आप अपने जीवन में धारण कर लेना। आपको जो गले वाली सूखेपन की, ड्राई वाली ये समस्या आपकी हंड्रेड परसेंट दूर हो जाएगी और आप बहुत बढ़िया अपने जीवन में काम आगे बढ़ के कर सकते हैं। मैंने ये वीडियो आप दोस्तों के लिए इसलिए बनाई है और वीडियो आपको किसी प्रकार की अच्छी चाहिए हो तो मैं और कोशिश करूंगा, लेकिन मैंने ये वीडियो इसलिए बनाई कि बहुत से लोगों की ये समस्या आती है, तो इसलिए मैंने बनाई है। प्लीज़ मेरी वीडियो आपको अच्छी लगे तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करना, हो सकता है इससे उनको भी कुछ फ़ायदा होता हो। तो इसलिए मैं आपसे ये निवेदन करता हूँ, प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब जरूर करना। धन्यवाद।